एम्प्लॉयमेंट जनरेशन सभी सरकारों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज यहाँ पे रहा है और इसी को लेके RSS की तरफ से एक अल्टरनेटिव economic model यहाँ प्रस्तुत किया गया है। अगर हम इसे देखते हैं तो अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा जो कि हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी की ये मीटिंग यहाँ पे होती है और रिसेंटली अभी मार्च के अंदर ये यहाँ पे मीटिंग होती है और यहाँ पे एक labor intensive और इंडिया की वैल्यूज़ पे based economic model, alternative economic model यहाँ पे पेश किया गया है। और RSS की तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये economic model जो है भारत की जो unemployment की समस्या है उसको कहीं ना कहीं डील करने में सक्षम होगा। और किस तरह से ये एक तरह का इम्प्रूवमेंट है आत्मनिर्भर भारत अभियान के कॉन्टेक्स्ट में, वो भी हम देखेंगे। ये Bharatiya Economic Model जो RSS की तरफ से बताया जा रहा है ये बेसिकली है क्या। लेकिन उससे पहले ये रिजोल्यूशन अभी क्यों आया, इस पर अगर हम नज़र डालें तो देखिए unemployment काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और कोविड के कॉन्टेक्स्ट में अगर इस पूरे इशू को देखते हैं तो unemployment रेट्स काफ़ी ज़्यादा हो गए थे। अगर आप देखेंगे 2017-18 के कंपैरिजन में जहां 5% से कम है, ये आपका 8% 9% तक पहुंच गया था। अर्बन एरिया में unemployment 9% तक पहुंच गई थी। अगर हम पोस्ट कोविड मतलब सेकेंड वेव के बाद थोड़ी रिकवरी की बात करें तो भी ये 9% तक था। तो unemployment एक बढ़ती हुई समस्या है और पिछले कुछ सालों से अगर कोविड से पहले की भी बात करें तो एक समस्या सामने आ रही है जहाँ पे जो जॉब सीकर्स हैं, है ना, इनका नंबर ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू जितनी जॉब्स क्रिएट हो रही हैं। तो ये नंबर जो गैप है जॉब सीकर और जॉब्स के बीच में जो गैप है ये बढ़ता जा रहा है। तो इसी सबको देखते हुए इस रिजोल्यूशन को लाया गया कि इंडिया की ये जो समस्या है unemployment बहुत बड़ी समस्या है, इसको डील करने के लिए यहाँ पे इन्होंने अल्टरनेटिव मॉडल पेश किया है। इस पूरे इशू को डिटेल में डिस्कस करते हैं। आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जिस पर आपको पीडीएफ प्राप्त हो जाएगा। इसके अलावा Pathfinder को इसी तरह के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। यूपीएससी की आप तैयारी कर रहे हैं तो घर बैठे आपको Prelims की टेस्ट सीरीज यहाँ पे मिल जाती है। 28 नंबर ऑफ टेस्ट 6 मंथ के लिए आपको 3000 की फ़ीस के साथ अवेलेबल है। इसी तरह से 56 नंबर ऑफ टेस्ट 1 ईयर के लिए 4000 की फ़ीस के साथ अवेलेबल हो जाते हैं। सब्सक्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Use the code R B live to get maximum discounts. किसी भी क्वेरी के लिए आप इस कोड इस नंबर पे यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। देखिए पहली बार नहीं है कि RSS ने इस तरह का कोई अल्टरनेटिव मॉडल पेश किया हो। अगर हम बात करें तो पोस्ट लिबरलाइजेशन मतलब 1991 के जो एलपीजी रिफॉर्म्स हुए थे उसके बाद से RSS ने हमेशा जो है labor intensive स्वदेशी मॉडल को यहाँ पे फॉलो करने का काफ़ी ज़्यादा जोर दिया है। और यहाँ पे ये कहा गया कि इंडिया ने जो है जिस तरह का मॉडल अपनाया और स्वदेशी के ऊपर इतना फोकस नहीं किया, और यही एक बहुत बड़ा रीज़न है कि आज हमारी डिपेंडेंस ऐसे कंट्रीज़ पे है, है ना। जैसे अगर हम चाइना देखते हैं तो चाइना पे डिपेंडेंस काफ़ी ज़्यादा है। तो ये हमारी इकोनॉमिक स्लेवरी की तरफ हम बढ़ रहे हैं और हमारी डिपेंडेंस दूसरे देशों पे होना ये मासिव unemployment का भी रीज़न है। इंडिया ने जिस तरह से हाइब्रिड सोवियत वेस्टर्न मॉडल को अपनाया तो उसको भी ये ब्लेम करते हैं कि ये लेबर डिस्प्लेसिंग टेक्नोलॉजी को हम अडॉप्ट कर रहे हैं, कैपिटल इंटेंसिव सेक्टर की तरफ हम मूव कर रहे हैं जहाँ पे जो है आप मशीन्स वगैरह है या जिस भी तरह से चीज़ों का यूज़ कर रहे हो, लेबर को वो डिस्प्लेस कर रहा है। मतलब labor intensive सेक्टर से हम लेबर डिस्प्लेसिंग जो टेक्नोलॉजीज़ है उस तरफ मूव कर रहे हैं। तो कुल मिला के ये कोई पहली बार नहीं है। अगर हम पोस्ट नाइन्टीज़ के बाद बात करें, 1991 के रिफॉर्म के बाद से, तो हमेशा से इन्होंने एक अल्टरनेटिव स्वदेशी मॉडल पे जोर दिया है और इसी को यहाँ पे थोड़ा क्लैरिटी के साथ Bharatiya Economic Model के रूप में प्रस्तुत किया गया है। ये भारतीय इकोनॉमिक जो मॉडल है इंडियन वैल्यूज़ की बात करता है। ओके, इंडियन वैल्यूज़ की बात करेगा और इंडिया के जो सोशल स्ट्रक्चर है उसका ये कॉग्निजेंस ले रहा है कि हमें किसी की कॉपी नहीं करनी है, चाहे वो सोवियत स्टाइल economy हो आ, या फिर हम वेस्टर्न इकोनॉमीज़ की बात कर रहे हैं, हमें किसी को भी कॉपी नहीं करना है क्योंकि इंडिया का अपना अलग कुछ चैलेंजेस है, अलग कुछ अपॉर्चुनिटीज़ हैं, हमारा सोशल स्ट्रक्चर अलग है, हमारे जो economy है उसमें रूरल लाइफ का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। अभी भी two third of the Indian population living in the rural area. तो हमें ये देखना होगा कि रूरल एरिया का डेवलपमेंट हो रहा है नहीं हो रहा है, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं या नहीं हैं। तो इन्हीं सब एरियाज़ को कंसर्न करते हुए यहाँ पे इन्होंने जो मॉडल दिया है उसकी कुछ विशेषताएं हम देखते हैं। ये ह्यूमन सेंट्रिक रहेगा, ओके, labor intensive ये रहेगा, labor intensive रहेगा ताकि जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है क्रिएट की जा सके। इको फ्रेंडली अप्रोच इसकी रहेगी ताकि एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुंचे। ये डिसेंट्रलाइजेशन पे स्ट्रेस दे रहा है, तो इसका क्या मतलब है, ये कह रहा है कि किसी भी एक सिटी के अंदर जनरली क्या होता है, आज माइग्रेशन लोग करते हैं, स्ट्रेस्ड माइग्रेशन होता है, सिटी गाँव से सिटी की तरफ रोजगार के लिए लोग जा रहे हैं। तो जो बड़े टाउन्स हैं, अर्बन एरिया है, वहीं पे वो क्या बने हुए हैं, एम्प्लॉयमेंट के सेंटर बने हुए हैं। तो ये कहना चाह रहे हैं डिसेंट्रलाइज हो जाए कि अगर छोटे छोटे जो विलेजेस हैं या फिर अगर हम बात करें ब्लॉक लेवल पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रही है, तो डिसेंट्रलाइजेशन पे हम फोकस करना चाहते हैं। ये जो आइडिया है कहीं ना कहीं नीति आयोग या फिर हम इकोनॉमिक सर्वे की बात करें तो लास्ट ईयर का इकोनॉमिक सर्वे था, उसमें भी ये कहा गया था कि हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एंटरप्रेन्योरशिप अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करना चाह रहे हैं। इसके अलावा इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ बेनिफिट पे ये जोर देता है ताकि सभी वर्ग के जो लोग हैं उनके पास में इकोनॉमिक ग्रोथ के बेनिफिट पहुंच सके। तो ये कहीं ना कहीं इंक्लूसिव ग्रोथ से जुड़ा हुआ है। विलेज economy पे डेफिनेटली फोकस किया जाएगा with the help of food processing industries, agriculture allied activities, okay, इनके माध्यम से या फिर small scale agro based industry के माध्यम से विलेज economy को बहुत ज़्यादा यहाँ पे पुश किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है? फॉर ऑब्वियस रीजन कि इंडिया की टू थर्ड पॉपुलेशन अभी भी विलेजेस में रह रही है। तो अगर हम विलेजेस में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट नहीं करते हैं तो फिर जो रियल हमारा पर्पस है इकोनॉमिक ग्रोथ का वो सभी तक नहीं पहुंचेगा या फिर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट नहीं होंगी। इसके अलावा ये जो मॉडल है ये यहाँ बात करता है कि हमें टेक्नोलॉजी के साथ चलना होगा, नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना पड़ेगा, ओके, लोगों के अंदर सॉफ्ट स्किल्स, जिस तरह की स्किल की ज़रूरत है, स्किल डेवलपमेंट करना होगा। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे ये बहुत ज़्यादा फोकस करता है कि हमें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर क्यों फोकस कर रहा है, क्योंकि manufacturing sector comparatively labour intensive है। तो यहाँ पे ये फोकस कर रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बढ़ावा दीजिए। इसके अलावा रूरल एम्प्लॉयबिलिटी को आप इंक्रीज करेंगे, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के अंदर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जाएंगी और वुमन।
वुमन के लिए जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है उस पर भी ये जोर दे रहा है। और थोड़ा सा इसने जो प्राइम मिनिस्टर हमेशा कहते हैं कि हम क्या चाहते हैं, थोड़ा सा एटीट्यूड में चेंज चाहते हैं। आज का जो यूथ है वो जॉब सीकर की जो मेंटेलिटी है उसे छोड़े और जॉब गिवर वहाँ पे जो है वो मेंटेलिटी के साथ नए नए बिजनेस वो क्रिएट करे। तो एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा दे रहे हैं और ये मॉडल भी इसी की बात कर रहा है कि एंटरप्रेन्योरशिप के अपॉर्चुनिटीज़ एक इकोसिस्टम क्रिएट किया जाए जिसको भारत सरकार क्रिएट भी कर रही है। नीति आयोग ने इस पर काफ़ी टाइम से फोकस किया हुआ है और इसके हम हमें जो है रिजल्ट भी मिल रहे हैं। अगर आप देखेंगे ये जो पीरियड चल रहा है इसे इंडिया का गोल्डन एरा कहा जा रहा है एंटरप्रेन्योरशिप के लिए। अगर हम देखते हैं तो इंडिया ने ऑलरेडी 88 यूनिकॉर्न्स तो क्रिएट कर लिए हैं। यूनिकॉर्न मतलब ऐसे स्टार्टअप जिनका जो नेटवर्थ है वन बिलियन डॉलर को क्रॉस कर चुका है। तो ये मिरेकुलस ग्रोथ यहाँ पे दिखाते हैं। ऐस, ऐसी कंपनियाँ होती हैं जो कि वेल्थ क्रिएटर मानी जाती हैं। आज यूएस की जो economy इतना ऊपर है उसके अंदर कहीं ना कहीं स्टार्टअप्स का, यूनिकॉर्न्स का बहुत बड़ा रोल है। तो इंडिया ये चाहता है कि हम हमें अगर रैपिड ग्रोथ करनी है, वेल्थ क्रिएशन करना है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी है, so we need to have a kind of mindset specially among the youth. तो इसी का ये ये भी यहाँ पे economic model इसी बात की चर्चा करता है। इसके अलावा entrepreneurial spirit among the women, village folk और रिमोट एरिया, ट्राइबल एरिया में भी ये डेवलप करने की बात कर रहा है। तो ऑलरेडी भारत सरकार इसमें प्रयास कर रही है। यहाँ पे मुझे एक केस स्टडी याद आ रही है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर ने पब्लिश की थी, कातकारी ट्राइब की। कातकारी एक तरह की पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है, मतलब बहुत ही पिछड़ी हुई यहाँ पे ट्राइबल ग्रुप है। यहाँ पे लोगों ने क्या किया, with the help of digital platform, जो भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है उनको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे ये लेके आए, ऑर्गेनिक प्रोड्यूस के नाम से ये बेचना स्टार्ट किया और गवर्नमेंट ने यहाँ पे हेल्प की उनकी पैकेजिंग में, मार्केटिंग में, सर्टिफिकेशन के अंदर। और आज यहाँ पे एक तरह का ये हब बन चुका है ना सभी के लिए इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, जो उनके बिल्कुल आ, सोच से परे था। तो इस तरह के हमें माइंडसेट बदलना होगा, लोगों को स्टार्टअप की तरफ हमें आ, आगे लाना होगा, स्पेशली वुमन को, है ना, कि वुमन एंटरप्रेन्योर्स बढ़ें। इसके लिए काफ़ी सारे प्रयास यहाँ पे किए जा रहे हैं, जैसे एसएचजी हो गया या फिर माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन को बढ़ावा दिया जा रहा है। क्लियर। तो ओवरऑल यहाँ पे एक माइंडसेट को चेंज करने की बात की जा रही है और गवर्नमेंट को भी इस, इस दिशा में प्रयास करने के लिए कहा जा रहा है। इसके अलावा इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा, ये तो हमने चर्चा की कि ये जो economic model है किस तरीके से इंडिया स्पेसिफिक जो नीड है उनको ध्यान में रखते हुए रूरल डेवलपमेंट पे, ओके, एंटरप्रेन्योरशिप पे, टेक्नोलॉजी पे, इन सब चीज़ों पे ये आ, जो है कहीं ना कहीं फोकस करता है। इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा, ये कह रहे हैं कि हम गवर्नमेंट को यहाँ पे पुश करेंगे, ओके, और RSS जो है डेफिनेटली कुछ ना कुछ इन्फ्लुएंस रहता है गवर्नमेंट पे, पॉलिसी मेकिंग पे। तो ये कह रहे हैं कि हम यहाँ पे गवर्नमेंट को बताएंगे कि किस तरह से स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस का रोल है, स्पेशली मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में बहुत ये labor intensive होती है। ओवरऑल अगर हम एमएसएमई सेक्टर की बात करें तो इंडिया की थर्टी परसेंट जी में कंट्रीब्यूट करते हैं, लगभग ग्यारह करोड़ लोगों को जॉब देते हैं, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट इंडिया का एक्सपोर्ट के लिए एमएसएमई सेक्टर रिस्पॉन्सिबल है। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज को अगर हम मैन्युफैक्चरिंग में और ज़्यादा बढ़ावा दे सकें तो इससे लोगों को जॉब्स मिल सकते हैं।
यहाँ पे कह रहे हैं यूथ एट ग्रास रूट, इनको थोड़ा मोबिलाइज किया जाएगा ताकि एंटरप्रेन्योरियल वेंचर्स में इनको लाया जा सके। अब गाँव के अंदर या डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की हम बात करें तो वहाँ पे employment opportunities with the help of entrepreneurial spirit या फिर स्टार्टअप के माध्यम से की जा रही हैं। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं एग्री अलाइड एक्टिविटीज़ हो गया, इसको फोकस किया जाएगा, फूड प्रोसेसिंग पे फोकस किया जाएगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस किया जाएगा। एग्री अलाइड के अंदर चाहे एनिमल हस्बेंड्री हो गया है ना, एग्रीकल्चर बेस्ड स्टार्टअप्स हो गए, बैम्बू फार्मिंग, पिसीकल्चर, काफ़ी सारी चीज़ों पे इन्होंने फोकस किया है। तो अगेन थीम वही है कि किस तरह से रूरल एरिया के अंदर जॉब क्रिएशन किया जाएगा और self employed employment opportunities create करने का प्रयास कर रहे हैं। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये भी कह रहे हैं कि जो आत्मनिर्भर भारत है, है ना, उस पर आपने फोकस किया, this is a good thing, क्योंकि हमारी डिपेंडेंस अच्छी बात नहीं है। लेकिन आत्मनिर्भर भारत अभियान अकेला या जो हमारा आत्मनिर्भर पुश है अकेला वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट यहाँ पे नहीं कर पाएगा। इसलिए हमें इसको थोड़ा सा ये जो अभी जिस economic model की बात कर रहे हैं उस पर ध्यान देने के लिए इन्होंने कहा है, जहाँ पे rural area, okay, startup culture, इन सब चीज़ों की बात की जा रही है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इन्होंने कहा, इन्होंने कहा कि गवर्नमेंट जो है अकेला यहाँ पे नहीं कर सकता है, अगर ये जो काम है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का, लोगों को यहाँ पे साथ देना होगा। और इसके ऐसा क्यों कहा जा रहा है, देखिए चाइना बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। हमारा गलवान वैली क्लैश जब से चल रहा है, Ladakh stand off Ladakh crisis चल रहा है, उसके बाद भी मतलब चाइना से हमारे रिलेशन बहुत ख़राब चल रहे हैं, उसके बाद भी इंडिया चाइना का जो ट्रेड है वो अपने रिकॉर्ड हाई पे है। लास्ट ईयर में 2021 में आप देखोगे 125 बिलियन हिस्टोरिक हाई, मतलब अभी तक का जो भी है सबसे ज़्यादा है। तो हमारा ये क्या चीज़ शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि चाइना पे हमारी डिपेंडेंस कितनी ज़्यादा है। फाइन, इंपोर्ट हम चाइना से इतना ज़्यादा कर रहे हैं और अब तो थोड़ा कम हुआ है आत्मनिर्भर भारत अभियान के बाद में, लेकिन हमने देखा कि इवन छोटे-छोटे खिलौने होते हैं, फटाके होते हैं, बहुत छोटे ऐसे आइटम्स जो कि इंडिया में आसानी से बनाए जा सकते हैं, वो चाइना से हम इंपोर्ट कर रहे हैं। क्या वो आइटम्स इंडिया में नहीं बनाए जा सकते? अगर वो आइटम इंडिया में बनेंगे तो डेफिनेटली जॉब्स क्रिएट होंगे। तो यही आइडिया यहाँ पे है। लेकिन ये कह रहे हैं गवर्नमेंट अकेला इस चीज़ को नहीं कर सकता, क्योंकि गवर्नमेंट को कुछ रूल्स नॉर्म्स फॉलो करने होते हैं, जैसे डब्ल्यू टी ओ हो गया। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं सोसाइटी का सपोर्ट यहाँ पे ज़रूरी है। Society to has to rise to the occasion, society के सपोर्ट के बिना यहाँ पे नहीं होगा। तो अगर सोसाइटी यहाँ पे राइज हो, वो कहे कि नहीं हम स्वदेशी प्रोडक्ट को ही प्रायोरिटी देंगे इररेस्पेक्टिव ऑफ एनीथिंग, तो चीज़ें चेंज हो सकती है। तो कुल मिला के यहाँ पे एक सम्मिलित प्रयास की बात की जा रही है और देखते हैं किस तरह से ये जो मॉडल है गवर्नमेंट इसके जो एस्पेक्ट है स्पेशली रूरल डेवलपमेंट के, इस एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड, वुमन जो लेबर फोर्स है उसके पार्टिसिपेशन को बढ़ावा देने की बात की जा रही है, इंडियन वैल्यूज़ को इंटीग्रेट करने की बात की जा रही है। डेफिनेटली आत्मनिर्भरता is one of the component ही है। किस तरह से गवर्नमेंट इसको लेती है और ये जो पेरिनियल एक इशू है unemployment, कोई भी सरकार रही हो unemployment एक बहुत मेजर इशू रहा है। कोविड के बाद से ये बहुत ज़्यादा चैलेंजेस इंक्रीज़ कर रहा है। तो इसके माध्यम से अगर unemployment का इशू डील हो पाता है तो डेफिनेटली बहुत बड़ा एक रिलीफ होगा और ये कहीं ना कहीं ग्रोथ को इंक्लूसिव भी बनाएगा।
So this is all. PDF आपको इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। इसके अलावा 27 मार्च को Unacademy की तरफ से नेशनल स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट किया जा रहा है, जिसमें काफ़ी सारे स्कॉलरशिप प्राइसेस आप जीत सकते हैं। और लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, use the code R B live to unlock this free test. Unacademy store पे जाके आप Unacademy के प्रोडक्ट्स को एक्सपीरियंस कर सकते हैं, जो दिल्ली में आपका ओल्ड राजेंद्र नगर में खोला गया है। इसके अलावा आप घर बैठे कंप्लीट प्रिपरेशन Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म के साथ कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। ये आपकी फीस स्ट्रक्चर है। Use the code R B live to get maximum discount. Similarly you can go for Iconic subscription, या आइकॉनिक के प्लान्स हैं। आइकॉनिक में आपको पर्सनल कोच, लाइव मेंटरशिप के बेनिफिट मिल जाते हैं। इसके अलावा ऑप्शनल के ये प्लान्स यहाँ पे दिए गए हैं। ये ऑप्शनल की फीस स्ट्रक्चर है। 0% ई एम आई ऑप्शन भी आपको अवेलेबल है। इसके अलावा 16 मार्च से नए बैचेज स्टार्ट है, जिनमें आप अपना सिलेबस पूरा कर सकते हैं। So this is all. Don't forget to like, share, subscribe. All the best. Have a great day.